नमस्कार बच्चों, गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है आज के कार्यपत्रक अठहत्तर में। सबसे पहले छब्बीस जनवरी का दिन है तो गणतंत्र दिवस की अनेक शुभकामनाएँ मैं दे देती हूँ आपको। आप बहुत अच्छे से इस पर्व को मनाइए, खुशियाँ सेलिब्रेट कीजिए। और सत्ताईस जनवरी की जो वर्कशीट है इसके विषय में अब हम बात करते हैं। पुनरावृत्ति है बहुपद की। और इसमें देखो बच्चों, सब कुछ तो आपको पता ही है, अब से फिर रिवीजन चल रहा है। किसी भी बहुपद के शून्यक हम कैसे निकालते हैं, उसको x इक्वल टू ज़ीरो कर देते हैं। X के जिस मान के लिए पी एक्स ज़ीरो हो जाए तो हम बोलेंगे ये उसका शून्यक है। शून्यकों का योग आपका माइनस बी बाई ए और शून्यकों का गुणनफल सी बाई ए के बराबर होता है और इस संबंध को हम कहते हैं गुणांकों और शून्यकों के बीच का संबंध। तो गुणांक को हम इंग्लिश में कोफिशिएंट कहते हैं और शून्यक को इंग्लिश में हम कहते हैं ज़ीरोज़। तो ज़ीरोज़ और कोफिशिएंट के बीच का संबंध, शून्यकों और गुणांकों के बीच का संबंध। ठीक है, बहुपद की डिग्री अगर एक है तो हम उसको बोलेंगे रैखिक बहुपद। जैसे ये एक रैखिक बहुपद है, यहाँ पे इसकी डिग्री एक है। चर की जो इसमें बहुपद में एक्स पी एक्स में चर एक्स जो है इसकी अधिकतम घात है एक, अधिकतम पावर अधिकतम घात, यानी जो इसके ऊपर लिखी होती है ना इसको हम उसकी घात बोलते हैं। टू एक्स के साथ यहाँ जो लगती है ये इसकी घात कहलाती है और ये जो होता है इसका गुणांक होता है। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ नहीं लिखा यानी एक है, तो इसका घात हो गई एक और इसका गुणांक है दो। इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। ये ऊपर जो एक घात है पावर जिसको मैं बोलती हूँ पावर, इसलिए मैं इसके लिए इंग्लिश शब्द ज़्यादातर बोलती हूँ घात या पावर, और ये गुणांक है या कोफिशिएंट बोला जाता है। ठीक है, तो जिसकी घात एक हो वो होगा आपका रैखिक बहुपद, जिसकी घात दो हो द्विघाती, तो ये जैसे द्विघाती है, अधिकतम चर में अधिकतम घात इसकी, इस चर की अधिकतम घात दो है, गुणांक भी दो है और घात भी दो है, तो ये द्विघात बहुपद हो गया। यहाँ पे इसमें अधिकतम घात तीन होगी, यहाँ पे इसका गुणांक है एक और घात है तीन, तो ये तुम्हारा होगा त्रिघात बहुपद। ठीक है, और हमारे पास कुछ तथ्य हैं कि द्विघात बहुपद को हम सामान्य रूप से ऐसे लिखते हैं, ए एक्स का वर्ग जमा बी एक्स जमा सी, और परवलय या वक्र ऐसे बनता है, ये पैराबोला या परवलय बोलते हैं इसको, परवलय या वक्र। और परवलय वाई, अगर तुम इसको एक्स निर्देशांक बहुपद के शून्यक आप इसके निकालना चाहोगे तो एक्स निर्देशांक हम निकाल देते हैं, तो उससे हमें पता चल जाता है इसके कितने शून्यक हैं। सूत्र आपको ये याद करना है, जैसे कोई आपको बहुपद दे रखा है तो हमें अल्फा प्लस बीटा जो है ये तुम्हारा माइनस बी बाई ए के बराबर होता है, अल्फा बीटा तुम्हारा सी बाई ए के बराबर होता है। तो कुछ प्रश्न करते हैं, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। यहाँ पे डाउट वाली चीज़ मैंने आपको बता दी, आगे वाला नंबर गुणांक है, ऊपर जो ऐसे चढ़ के आता है ये इसकी घात है, और घात के हिसाब से इसको रैखिक बहुपद, द्विघात बहुपद और त्रिघाती बहुपद ऐसे हम बोलते हैं घात के हिसाब से। ठीक है, और उसके गुणांक जो होते हैं वो अलग-अलग बदलते रहते हैं। ठीक है, और जो इसमें जो कितनी संख्याएं हैं उसके हिसाब से हम इसको ये बोलते हैं कि भाई एक पद, द्विपद, जैसे इसमें द्विपद दो पद है, इसमें भी दो पद है, इसलिए त्रिपद, इसमें तीन पद है। तो कितने उसमें सिटिंग है, कितनी चेयर्स लगी है, एक दो तीन चेयर, त्रि त्रिपद, कितने पद हैं, और घात इसकी हुई ये ऊपर वाली दो, ठीक है? तो द्विघात बहुपद हो गया। तो द्विघात बहुपद के कुछ प्रश्न करेंगे। यहाँ पे द्विघात बहुपद में शून्यकों की संख्या कितनी होती है? दो होती है। द्विघाती बहुपद में शून्यकों की संख्या दो रहती है। बहुपद के शून्यकों की संख्या ज्ञात कीजिए। इसके शून्यक हमें निकालने हैं, जिसको आप क्लास एट्थ से सीख रहे हो, शून्य कैसे निकाले जाते हैं, गुणनखंड करके निकाले जाते हैं। शून्यकों की संख्या निकालना, उसके बाद शून्यकों और गुणांकों के बीच का संबंध निकालना। तो शून्यकों और गुणांकों के बीच के संबंध क्या होते हैं? Alpha plus beta equal to minus b by और alpha beta equal to c by और ये अल्फा बीटा क्या है? शून्य के। तो ये तुमको याद होना चाहिए। तो पहले शून्यक निकालते हैं, फिर इनके संबंध स्थापित करते हैं हम, ठीक है? जैसे ये आपको दे रखा है, ठीक है? अब इसमें दो इसको इस तरीके से ब्रेक करेंगे, गुणनखंड कर रहे हैं हम कि जोड़ के तो तीन एक्स आए और गुना करके क्या है? माइनस दस। पहली और आखिरी संख्या का गुना आना चाहिए, जोड़ के ये आना चाहिए। तो इन दोनों को जोड़ के तीन एक्स बनता है, इन दोनों को गुना करके माइनस दस एक्स स्क्वायर। फिर इन दोनों संख्या से हम कॉमन निकाल लेते हैं, उभयनिष्ठ। दोनों के पास एक्स है, एक्स बाहर निकाल दिया, अंदर रह गया एक्स, इसके पास रह गया पाँच। इन दोनों के पास से दो निकाला जा सकता है, दो निकाला, एक्स जमा पाँच। अब इस जगह पर अगर दोनों ब्रैकेट सेम आ रही है, इसका मतलब हमारा उत्तर सही चल रहा है। एक्स माइनस दो एक रहेगा और एक्स प्लस पाँच रहेगा, ठीक है, ये दो आपके बन गए। तो ये गुणनखंड हो गया। अब ये शून्य निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इसको इक्वल टू ज़ीरो कर देते हैं, ये जो आपका बहुपद रहता है। तो ये संख्या भी तुम्हारी इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगी। इक्वल टू ज़ीरो होने के बाद इसको अलग अलग इक्वल टू ज़ीरो कर देते कि x minus two equal to zero, x plus five equal to zero. फिर इसको हल करते रैखिक समीकरण जैसे करा जाता है, इसको इधर ले जाओगे माइनस दो से प्लस दो हो जाएगा और ये इधर आके ज़ीरो के इधर जाके बराबर के निशान के आके बदल के माइनस पाँच हो गया। तो ये दो तुम्हारे मूल हैं, शून्य क्या है, रूट्स हैं। इंग्लिश में इसको रूट्स कहेंगे, मूल हिंदी में मूल और शून्य कहते हैं। तो हमारे पास फॉर्मूला ये रहता है कि सम ऑफ द रूट्स यानी शून्यकों का जोड़ बराबर है माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स। अभी कोफिशिएंट क्या है, ये जो गुणांक है ये कोफिशिएंट है तुम्हारे, एक्स स्क्वायर से जो गुणांक हो रहा है गुना वो ए है, तो ए यहाँ पे एक हुआ, बी तुम्हारा हुआ तीन जो एक्स के साथ गुना हो रहा है, तो लिखा ना माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स, तो यानी ये बी ये लेना है, और minus coefficient of x square ये एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यानी एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है। So c equal to minus ten. तो ये तुम्हारा सूत्र है अल्फा प्लस बीटा। अगर तुम्हें ये नहीं लिखना इसको मत लिखो, कोई ज़रूरत नहीं है, लगता है तो ठीक लिख लो। ये तुम्हारा सूत्र है जो इसी बात को गणितीय रूप में हमने लिखा है। Alpha plus beta equal to minus b by alpha beta दोनों जोड़ो, दो और माइनस पाँच, इनको जोड़ा minus b by minus b का हुआ माइनस तीन बटा एक, ठीक है। तो ये आ गया माइनस तीन, इन दोनों को हल किया तो एक प्लस एक माइनस, माइनस करेंगे, निशान इसका आएगा, ये बड़ा है तो माइनस तीन इक्वल टू तीन, left hand side right hand side बराबर होगी तो ये सत्यापित हो गया, ठीक है। उसके बाद प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस का फार्मूला होता है alpha beta equal to c by alpha beta इन दोनों को दो और माइनस पाँच को गुना करो माइनस दस आ गया, और सी बाई ए का अंदर क्या रहेगा माइनस दस बटा एक, तो इधर से ये आ गया, तो दोनों को गुना करके left hand side right hand side बराबर आ गई, तो ये भी आपका सत्यापित हो गया। दूसरा प्रश्न हो गया। तीसरा देखो, ये पी एक्स आपको ये दे रखा है, इसका शून्य एक है, तो इसके अंदर इसका शून्य एक दे रखा है, ए का मान ज्ञात कीजिए। शून्य एक दे रखा है तो आप यहाँ पे पी एक निकालेंगे सबका, और उसको इक्वल टू ज़ीरो कर देंगे, क्योंकि ये हल करके तुम्हारा अगर शून्य है तो ये तुम्हारा पूरा हल करके ज़ीरो बनना चाहिए। तो उस तरीके से हम देखेंगे कि ए का मान निकल जाएगा। तो जैसे हमें ये बहुपद दे रखा है, हमने पी एक निकाला, यानी जहाँ भी एक्स लिखा है वहाँ एक लिख दिया। ये देखो ए माइनस वन और यहाँ एक्स है यहाँ एक लिख दिया, ठीक है। ये बिल्कुल ऐसे कैसे उतारा है, एक्स की जगह एक, तो ये पी एक हो गया। अब इसको हल करेंगे, पहले पावर वाली चीज़ हल की जाती है घात, तो एक का वर्ग हुआ एक, एक से एक, ए से कोई भी संख्या गुना होगी एक से तो ए वही आ जाएगी। यहाँ पर कुछ भी ऐसी चीज़ हल करने की नहीं थी, ऐसे कैसे आ गई, ये एक, ये एक से गुना हुआ था एक हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे ब्रैकेट को खोल दो तो ये माइनस तीन ए प्लस तीन, माइनस माइनस गुना होके माइनस तीन माइनस एक गुना होके प्लस तीन आ गया, ये आ गया। अब यहाँ पे तुम्हें कैसे जोड़ घटा करनी है, एक जैसे जो पद है ये ए ए वाले पद ये आपस में जुड़ेंगे, माइनस टू आ गया, और ये दोनों संख्याएँ आपस में जुड़ेंगी। अब ये तुम्हारा पूरा पी एक हल होके आ गया, अब इसके आगे कुछ नहीं करना। लेकिन तुम्हें पता है कि ये पी एक शून्य दिया है यानी ये ज़ीरो होना चाहिए, क्योंकि पी एक एक रूट दिया है यानी शून्य दिया है तो ये ज़ीरो होना चाहिए। तो तुम्हारी ये पूरी संख्या इक्वल टू ज़ीरो आनी चाहिए। अब इसको हल कर दो, इसको इधर लिया माइनस दो हो गया। अब इसको ए की मान निकालने के लिए माइनस दो गुना और नीचे आके भाग हो गया, तो ए की वैल्यू आ गई एक, माइनस दो बटा दो, है ना, ए इक्वल टू माइनस दो बटा माइनस दो, ये कट गया, ए इक्वल टू एक आ गया। तो ये जो रूट मैं लिख रही हूँ ना बच्चों, इसकी जगह आपको ऐसे लिखना है शून्य, हिंदी में लिखना चाहो तो ना, ये मेरे से टाइप नहीं हुआ, मैंने इसको छोड़ दिया क्योंकि पी एक एक शून्यक है, आप ये लिख सकते हो, ठीक है। पी एक हो गया ज़ीरो। आगे क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर थ्री हमको दिया है कि ये ये हम कर चुके हैं तीसरा, चौथा देखते हैं। चौथा है द्विघात बहुपद ज्ञात करो, बहुपद ज्ञात करना है जिसमें शून्यकों का योग दे रखा है। ये आगे वाला नंबर शून्यकों का योग है और ये पीछे गुणनफल है। तो जब भी किसी बहुपद को हमें बनाना हो तो हम ऐसे बनाते हैं, एक्स का वर्ग माइनस शून्यकों का गुणनफल यानी सम जोड़, और ये प्रोडक्ट यानी शून्य को गुणनफल, ये शून्यकों का जोड़, एक्स स्क्वायर माइनस शून्यकों का जोड़, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस शून्यकों का जोड़ प्लस गुणनफल। तो यहाँ पर गुणनफल मतलब alpha beta equal to zero. इसमें मान डाल देते हैं अल्फा बीटा का, यानी ये मान डाल देंगे, इसमें ये मान डाल देंगे तो द्विघात बहुपद बन जाएगा। उसके बाद उनके शून्य भी ज्ञात करने हैं, ठीक है, उनके हमें रूट्स भी निकालने होंगे। तो ये हमारे पास ये अल्फ़ा बीटा इतना दिया है, minus two root three, alpha beta इतना दिया है, अल्फ़ा ये शून्यकों का जोड़ है, शून्यकों का गुणनफल है। तो बहुपद बनाने के लिए हमने इसको लिखा, फॉर्मूले को लिख दिया, ये हमारा सूत्र है कि अल्फ एक्स का वर्ग माइनस अल्फ़ा प्लस बीटा का एक्स प्लस अल्फ़ा बीटा। तो x square minus alpha plus beta हमने लिख दिया माइनस टू रूट थ्री। अब इन दोनों को जोड़ेंगे क्योंकि माइनस माइनस है, ये माइनस का निशान हट जाएगा टू रूट थ्री, और गुणनफल आपका माइनस नौ है, ये ऐसे कैसे आ जाएगा। तो ये आपका द्विघात बहुपद बन गया। तो यहाँ पे आपको एक अंक मिल जाएगा, एक या दो अंक का जितने का प्रश्न होगा। तो आपने क्या किया, इससे आपने शून्यक बना दिया, द्विघात बहुपद बना दिया, शून्यकों से आपने द्विघात बहुपद बना दिया। अब हमें इसके शून्यक निकालने, शून्यकों का जोड़ और गुणनफल दिया था, अलग अलग नहीं दिया, अब इसको अलग अलग निकालेंगे। तो आप इसके लिए ये सूत्र इस्तेमाल करो, ये बहुत अच्छा है, इसको भी आपको याद करना पड़ेगा।
कि अल्फ़ा माइनस बीटा का वर्ग equal to alpha plus beta का वर्ग माइनस फोर अल्फ़ा बीटा। ये देखो मैं बताती हूँ कैसे आया आपका। देखो इस तरफ़ जब अल्फ़ा माइनस बीटा का वर्ग आप हल करोगे, इस वाली चीज़ को जब आप हल करोगे तो ये क्या आएगा, अल्फ़ा का वर्ग जमा बीटा का वर्ग माइनस अल्फ़ा बीटा आएगा, ठीक है। और यहाँ पर इसको हल करोगे तो अल्फ़ा का वर्ग प्लस बीटा का वर्ग प्लस अल्फ़ा बीटा आएगा, ठीक है। अगर इसमें माइनस फोर अल्फ़ा बीटा हम जोड़ देते हैं प्लस टू अल्फ़ा बीटा, ये माइनस टू अल्फ़ा बीटा होता है ना फार्मूले में, अल्फ़ा का वर्ग प्लस बीटा का वर्ग माइनस टू अल्फ़ा बीटा, इसमें अल्फ़ा का वर्ग प्लस बीटा का वर्ग प्लस टू अल्फ़ा बीटा और माइनस फोर अल्फ़ा बीटा, इन दोनों को जोड़ेंगे तो माइनस टू अल्फ़ा बीटा बन जाएगा, ये दोनों सॉल्व होके जो इसके बराबर आ जाएगा, ठीक है। यानी कि ये दोनों के बीच में हमने बराबर का निशान डाला है, यानी इस पूरे को हल करके इसके बराबर संख्या बन जाएगी। इसका जो टू अल्फ़ा बीटा आएगा, टू अल्फ़ा बीटा, वो माइनस फोर अल्फ़ा बीटा के साथ जुड़ के माइनस टू अल्फ़ा बीटा दे देगा जो इसमें है, ठीक है। तो ये तुम इसको याद करके रखो क्योंकि बोर्ड पेपर में हमारे पास समय का शॉर्टेज रहता है, तो तुम्हें इसमें ज़्यादा लॉजिक में नहीं पढ़ना है, तुम ये बस याद कर लो कि अल्फ़ा प्लस बीटा तो हमें यहाँ दे रखा था, हम अल्फ़ा माइनस बीटा निकालना चाहते हैं तभी हम अलग अलग शून्यकों को निकाल पाएँगे, तो उसके लिए हम इस सूत्र का इस्तेमाल कर रहे हैं अल्फ़ा माइनस बीटा निकालने के लिए कि अल्फ़ा माइनस बीटा का वर्ग इसके बराबर होता है। अब अल्फ़ा प्लस बीटा की वैल्यू डाल दो, माइनस टू रूट थ्री वर्ग, फोर अल्फ़ा बीटा की वैल्यू डाल दो, अल्फ़ा बीटा डाल दो यहाँ पे माइनस नौ, तो ये दोनों आपके माइनस माइनस गुना के प्लस छत्तीस, इसका जब वर्ग खोलोगे दो का वर्ग चार और रूट तीन का वर्ग तीन, तो चार गुना तीन बारह हो गया, दोनों को जोड़ा अड़तालीस, तो इसका वर्ग आया अड़तालीस, इसका वर्गमूल हम निकालेंगे तो इधर आके रूट बन जाएगा। अब अड़तालीस को लिख सकते हैं सोलह गुना तीन, सोलह जो होता है उससे एक चार बाहर निकल जाएगा, ये रूट तीन अंदर रह जाएगा, तो उसको हम चार रूट तीन लिख सकते हैं। अब हमारे पास ये चार alpha plus beta two root three ये शुरू में गिवन था ये वाला, और अब हमने दूसरी चीज़ ये निकाल दी alpha minus beta equal to this. अगर हम इनको घटाते हैं तो घटाने में नीचे निशान बदल जाता है, ये minus alpha minus beta plus हो जाता है और ये हो जाता है माइनस, तो ये अल्फ़ा माइनस अल्फ़ा ये कट जाएगा, अल्फ़ा ये बीटा और प्लस बीटा ये दोनों जुड़ के टू बीटा हो जाएँगे, और ये माइनस टू और माइनस फोर ये दोनों जुड़ के माइनस सिक्स रूट थ्री हो जाएगा। तो बीटा की वैल्यू निकलेगी, दो नीचे ले आओ, दो तिया छः, माइनस थ्री रूट थ्री निकल गई। और यहाँ पे जब इन समीकरणों को हम जोड़ेंगे तो ये निशान नहीं रहेगा बीच में ना, जोड़ने में अब ये ये नहीं करते हम जोड़ने में, तो जोड़ने में इनको जोड़ोगे अल्फ़ा अल्फ़ा तो टू अल्फ़ा आ जाएगा, ये प्लस बीटा माइनस बीटा कट जाएँगे, ये दोनों जुड़ेंगे तो माइ फोर और माइनस टू जुड़ के क्या आता है टू, तो टू रूट थ्री रहेगा, तो अल्फ़ा की वैल्यू टू रूट थ्री, दो नीचे आ जाएगा, ये दो से दो कटेगा, रूट तीन आ गई, तो अल्फ़ा बीटा हमने शून्य निकाल दिए, ठीक है। तो ये प्रश्न हमारा हो गया। सो हमने कर दिया प्रश्न नंबर चार। अब प्रश्न नंबर पाँच है, यदि बहुपद के शून्यकों का गुणनफल चार है, बहुपद के शून्यकों का गुणनफल चार दे रखा है, तो गुणनफल क्या होता है, देखो गुणनफल आपको चार दिया है तो गुणनफल का फॉर्मूला ये होता है alpha beta equal to C by A, ये आपको चार दे रखा है, ठीक है। तो ए का मान निकालना है, तो alpha beta equal to C by A equal to चार, और सी कितना है इसमें, सी हुआ सिक्स, और ए कितना है, ए है ए, सिक्स ए बटा ये चार, तो इसको ऊपर ले जाओ, इसको नीचे ले जाओ, तो ये आ जाएगा छः बटा चार इक्वल टू ए। इसको हल कर दो, दो के पाड़े से काट दो, तो ए का मान आ गया तीन बटा दो, ठीक है। इसको साफ साफ लिख लेते हैं। सो ये आपका ऐसे रहा, ये आपको समीकरण दे रखा था, अल्फ़ा बीटा आपको गुणनफल दे रखा है दो मूलों का, दो शून्यकों का। अब अल्फ़ा बीटा तुम्हारा सी बटा ए के बराबर होता है, तो सी तुम्हारा यहाँ पे ये है, ये सिक्स है, यहाँ पे ए ए है, बी की वैल्यू माइनस, अगर हम ए लिखना चाहें तो ए की वैल्यू ए है और बी की वैल्यू माइनस सिक्स है और सी की वैल्यू सिक्स है, है ना। आगे वाला ये जो एक्स स्क्वायर से गुना होता है ए होता है, एक्स से गुना होता है बी होता है और ये आपका सी होता है। तो सी बाई ए लिखोगे तो छः बटा ए आएगा इक्वल टू चार। अब ये चार ऊपर ये नीचे क्रॉस मल्टीप्लाई वाला जो होता है ना, ये नीचे ले आया, उसको एक के पहाड़े से काट दिया, दो के पहाड़े से काट दिया तो तीन बटा दो आ गया, ठीक है। इसके साथ ये वर्कशीट कंप्लीट हो रही है। तो ये जो प्रश्न है बच्चों, ये तुम्हारे पाँच नंबर का मुझे लगता है तीन नंबर का और दो नंबर के ये प्रश्न ज़रूर आते हैं। एक तो वेरीफाई करने वाला जो क्वेश्चन रहता है, जो हमने ये क्वेश्चन किया था कि भाई तुम ये, ये वाला, ये गुणांकों के मध्य संबंध स्थापित करें, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद ये इस तरह के आ जाते हैं कोई कोई दो नंबर के कि एक ये अगर शून्य का है तो मान ज्ञात करो, जैसे ये भी उसी तरह का ही है, है ना। यहाँ पर आपको बहुपद भी बनाना है, दो अंकों का ये बन जाता है, बहुपद बनाओ उसके बाद शून्यक भी ज्ञात करो, ठीक है। तो तुम्हें बहुपद बनाना, शून्य ज्ञात करना, शून्य ज्ञात करना आप क्लास नाइन से कर रहे हो, बहुपद बनाना क्लास टेन में सीखा है, और उसके बाद इनके बीच के संबंध स्थापित करना भी क्लास टेन में। तो ये पाँच नंबर का पेपर इस वर्कशीट से बन सकता है, ठीक है। इसके साथ ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। गणतंत्र दिवस की आपके फिर से शुभकामनाएं। आप इसके लिए क्या कर सकते हैं, अपने राष्ट्र को सम्मान देने के लिए राष्ट्रगान का सम्मान करें। जब राष्ट्रगान चल रहा हो तो आप बावन सेकंड का होता है, आप बिना हिला रह सकते हैं, उस वक्त आपको हिलना नहीं चाहिए, ठीक है। और कभी भी राष्ट्रीय संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। कभी हमारे मन में विरोध हो जाता है देश के लिए, कभी हमें कुछ बातें अच्छी नहीं लगती देश के लीडरशिप के खिलाफ या कुछ भी, तो उसमें ऐसा नहीं करना चाहिए कि अपनी राष्ट्रीय संपत्ति को नुकसान पहुंचाओ। जैसे हम सोचते हैं बसें फूक दी, मेट्रो जला दी, ये ख़राब कर दिया, वो ख़राब कर दिया, सर इमारतों को नुकसान पहुंचाया, उसमें हमारे ही तो टैक्स से वो सब चीज़ें ठीक होती है ना बच्चों। आप कुतुब मीनार जाते हो, वहाँ निशान बना के आ जाते हो, अब उसके ऊपर जो उसकी उस पर जो खर्चा होगा उसको ठीक करने के लिए वो किसका पैसा है, वो हम सभी तो इकट्ठा करके देश तक पहुँचाते हैं। तो उन चीज़ों को नुकसान ना पहुँचाया जाए, इसमें हमारा ही नुकसान है। विरोध करने का ये तरीका गलत है, तो संपत्ति को कभी नुकसान नहीं पहुँचाना चाहिए। बस के शीशे तोड़ दिए तो सर्दी में किसको ठंड लगेगी, तुम्हें ही ठंड लगेगी जब तुम बस में ट्रेवल करोगे। तो ये कुछ चीज़ें अपने अंदर अभी विकास कर लो कि कुछ भी कितना ही गुस्सा आए, हम राष्ट्रीय संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, क्योंकि वो हमारी अपनी संपत्ति है। जैसे अपने अपने घर में तोड़ फोड़ तो नहीं करते ना, गुस्सा आता है तो नहीं होता ना वो तरी, दूसरे तरीके अपनाओ गुस्सा दिखाने के। अच्छा अपने अंदर स्वयं अच्छी आदतों का विकास करो, तुम अच्छे रहोगे, तुम्हारा परिवार ठीक रहेगा, तुम ठीक रहोगे और उससे फिर देश का अपने आप ही विकास होता है। सो अपने देश से प्रेम करने के लिए हम ये चीज़ें अपने अंदर शामिल कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, आज की वर्कशीट यहीं ओवर करते हैं हम, फिर मिलेंगे, नमस्कार।